जय साई राम, नमस्कार। मैं Brij mohan suri स्वागत कर रहा हूं आपका आपके इस चैनल में। मैं Brij mohan suri motivational speaker, Sai Granth writer, red book expert, आज आपके लिए लेकर हाजिर हूं एक नया विषय। आज हम इस विषय पर चर्चा करेंगे। आप जानते हैं कि हम लगातार नए-नए विषय आपके लिए लेकर हाजिर रहते हैं, तो आइए आज का विषय शुरू करते हैं। 9 दिसंबर 2018 का उपाय यहाँ बताने जा रहा हूँ। आप जानते हैं कि प्रतिदिन एक उपाय बताया जाता है और यह उपाय आपके पूरे परिवार को लाभ दे सकता है। आध्यात्मिकता की दृष्टि देखा जाए या फिर हम राशि के अनुसार देखें या ग्रहों के अनुसार देखें या गोचर के अनुसार देखें, तो इन सबको मद्देनज़र रखते हुए मैं ये उपाय आपके लिए देता हूँ जो आपको बहुत लाभ देते हैं। जन्म कुंडली में ग्रह कुछ और हिसाब से होते हैं और जो ये उपाय होते हैं ये और हिसाब से होते हैं। यदि आपको कोई मेन समस्या है, यदि आपकी कोई मुख्य समस्या आपके सामने आ रही है तो उसके लिए जन्म कुंडली दिखा सकते हैं, क्योंकि जन्म कुंडली आपकी प्रत्येक समस्या का हल अपने अंदर समाये रहती है। जन्म कुंडली देखकर मालूम हो जाता है कि ये समस्या है और इसका ये हल होना चाहिए और उपाय करने से वह समस्या दूर हो जाती है। किसी योग्य ज्योतिषाचार्य को ही जन्म कुंडली दिखाना चाहिए। आज हम जो बात करने वाले हैं वह है कल यानी संडे, रविवार के उपाय की। तो ये उपाय हमने कैसे करना है, क्या करना है, मैं ये आपको बताने वाला हूँ। रविवार है, सूर्य का दिन है। इस दिन विशेष रूप से एक योग बन रहा है सूर्य का, जिसमें यदि हम ये उपाय करते हैं तो हमें विशेष लाभ मिलेगा। इसलिए ये उपाय अच्छी तरह से सुनकर कीजिए, क्योंकि कुछ सिम्टम्स यहाँ पर बताने जा रहा हूँ, जिनमें वह सिम्टम्स हैं वो उपाय कुछ और ढंग से करेंगे और जिनमें वह सिम्टम्स नहीं हैं वह उपाय कुछ और ढंग से करेंगे। तो इसलिए जरा गंभीरता के साथ इसको सुनने का प्रयत्न कीजिए। यदि आपको नमक कम लग रहा है, कमर में दर्द होता है, नमक कम लगता है, कमर में दर्द होता है, रात को आपके मुंह से पानी गिरता है और बाईं आंख में कोई प्रॉब्लम है और आपको लगता है कि आपका व्यापार तेज़ी से नीचे जा रहा है और आपको लगता है कि आपकी इज्जत कम हो रही है, तो फिर आपको जो मैं उपाय बता रहा हूँ उस हिसाब से करना है। एक कांच का गिलास लेना है, उसमें गुड़ डालकर ज़मीन में दबाना है सूर्य डूबने से पहले पहले। यदि ये सिम्टम्स हैं, यानी इनमें दो सिम्टम भी हैं, मेनली नमक कम लग रहा है, रात को सोए हुए मुंह से पानी गिरता है, सुबह उठने पर शरीर अकड़ा अकड़ा सा महसूस होता है, तब आप ये उपाय इस प्रकार से करेंगे। यदि ये सब कुछ नहीं है फिर आप गुड़ का दान करेंगे, गुड़ लेंगे और 800 ग्राम या 80 ग्राम ले लें या फिर 800 ग्राम ले लें या फिर 8 किलो ले लें या फिर 80 किलो ले लें, जितना आपका दिल करता है उतना गुड़ आप लेंगे और ये आप दान करेंगे किसी गरीब को। यदि आपको गरीब मिलने में मुश्किल का सामना करना पड़ता है तो फिर आप लंगर में डाल सकते हैं, मंदिर में नहीं चढ़ाना होता है, लंगर में डाल सकते हैं। सूर्य डूबने से पहले पहले, सूर्य डूबने के बाद नहीं करना होता है। और जिन व्यक्तियों को प्रॉब्लम आती है कि उनको गुस्सा ज़्यादा आ रहा है, उनका बीपी हाई हो रहा है, ऐसे व्यक्तियों को सूर्य को जल नहीं देना चाहिए, क्योंकि उनकी बॉडी में सूर्य की उष्णता, सूर्य की गर्मी पहले ही बढ़ चुकी है, उनका सूर्य पहले ही डिग्री लिए हुए है। यदि वो सूर्य की किरणें जल में से अपने शरीर में और प्रवेश करवाएंगे तो और अधिक प्रॉब्लम बढ़ जाएगी। इसलिए कोई भी उपाय टोटका करने से पहले विचार जरूर होना चाहिए। कुछ जर्नल होते हैं, जैसे मैंने अभी बताया, गुड़ दान कीजिए, गाय को खिला दीजिए, किसी मंदिर गुरुद्वारे में दे दीजिए, जल प्रवाह कर दीजिए, किसी गरीब को दे दीजिए। तो ये जर्नल होते हैं, इनका लाभ होता है बहुत दूर तक। लेकिन कुछ एक टोटके होते हैं जो हम ग्रह के अनुसार करते हैं तो देख कर करना होता है। ग्रह की डिग्री उच्च है, ग्रह की डिग्री डाउन है, दूसरे ग्रहों की मदद चाहिए, हम कैसे उपाय करें कि हमें लाभ मिले। देखिए, एस्ट्रोलॉजर बहुत मिलेंगे आपको जो कुंडली देखकर ये बता देंगे आपकी लाइफ में ये हो रहा है, ये होगा। ये बहुत साधारण बात है, कोई मुश्किल नहीं है, परंतु उसको ठीक करना हर एक एस्ट्रोलॉजर के वश का नहीं है। आपका व्यापार नहीं चल रहा है, उसको चला देना प्रत्येक एस्ट्रोलॉजर के वश में नहीं है। आपके बच्चा नहीं हो रहा है, इस समस्या का निवारण कर पाना प्रत्येक एस्ट्रोलॉजर के वश में नहीं है। यानी आप रोगी रहते हैं, आप पर कर्जा बहुत है, व्यापार नहीं चलता है, औलाद सुख नहीं है, पुलिस केस अदालती केस हो रहे हैं, वगैरह वगैरह वगैरह, मुश्किलें बहुत हैं। परंतु ये बता देंगे ये ऐसा हो रहा है, वो तो जनरल बात है, बता देंगे, परंतु उसका निवारण कैसे हो, इसको ठीक कैसे किया जाए, ये सब कुछ एक गहन अध्ययन का विषय बन जाता है। यानी जन्म कुंडली को बहुत गंभीरता से देखना पड़ता है और उसके लिए थोड़ा समय भी चाहिए होता है। और एस्ट्रोलॉजर भी योग्य होना चाहिए। ये नहीं एक किताब पढ़कर कोई एस्ट्रोलॉजर बन गया और अपने शोरूम में शीशे का दरवाज़ा लगवा लिया और आप उसके पीछे पीछे भागने लगे। इसलिए जब भी दिखाएं किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर को ही दिखाएं। और जो आज का उपाय बताया है ये मासिक धर्म है, यदि किसी औरत को, तो वह मंदिर वाला उपाय ना करे, बाकी उपाय किए जा सकते हैं। तो आप उपाय कीजिए, चाहे सूतक पातक किसी प्रकार की है। यदि आप अपने लिए कर रहे हैं तो फिर ठीक है, यदि आप किसी के लिए करने जा रहे हैं तो हाथ में पानी लेकर संकल्प अवश्य ले लीजिएगा कि जो मैं ये उपाय करने जा रही हूँ या करने जा रहा हूँ, इसका लाभ अमुक अमुक व्यक्ति को मिले, और वह जल जमीन पर गिरा दें। इस प्रकार ये उपाय करें। प्रतिदिन एक वीडियो डाला जाता है। यदि आप चाहते हैं बहुत अधिक लाभ लेना है, तो जितना दान करने से लाभ मिलेगा उससे कई हजार गुना लाभ लेना है, तो फिर इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि जितने लोग करेंगे उनका कुछ परसेंट आपको भी मिलेगा। तो ये अधिक लाभ कमाने का एक आसान सा तरीका मैंने आपको बता दिया है। तो इस प्रकार आप ये कीजिए, आपको अधिक लाभ मिलेगा, सुख मिलेगा, शांति मिलेगी। प्रतिदिन एक वीडियो डाली जाती है, उसको देखें, रोज करें, किसी दिन छूट भी जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है। कई बार एक दिन पहले वीडियो आ जाती है, कई दिन कई बार सुबह सुबह आती है। अब मैं यहाँ इजाज़त चाहूँगा। यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो कृपया इसे लाइक कर दें, क्योंकि लाइक करने से मेरा हौसला बढ़ेगा। और यदि आपको लगता है कि ये वीडियो दूसरे लोगों को भी देखना चाहिए तो इसे शेयर कर दें, ताकि शेयर करने से दूसरे लोग भी देखें, उनको भी लाभ मिले, और जब उनको लाभ मिलेगा तो आपको उसका पुण्य प्राप्त होगा। तो यदि आपको कोई सवाल पूछना है तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। यदि आपने जन्म पत्री दिखानी है तब भी आप व्हाट्सएप कीजिए। जन्म पत्री देखने की हमारी फ़ीस होती है। आप जानते होंगे कि जन्म पत्री में बहुत सारे ग्रह होते हैं, जन्म पत्री में बहुत सारे योग होते हैं। योग से ही हम जानते हैं कि हमारी लाइफ कैसी होगी। कई बार हम ग्रहों के उपाय करते रहते हैं परंतु हमें लाभ प्राप्त नहीं होता है। हम लगातार ग्रहों के उपाय कर रहे हैं, बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर्स के पास होकर आ चुके हैं, लेकिन लाभ नहीं मिला है। कारण क्या है? कारण ये होता है कि जन्म कुंडली में योग होते हैं। जब योग एक्टिवेट ना हो, कमज़ोर हो, तो ग्रह काम नहीं करते हैं, और जब ग्रह काम नहीं करते हैं तो फिर उनके उपाय कितने भी कीजिए आपको लाभ नहीं, नहीं मिलेगा। कब तक? जब तक कि उस योग को बलि नहीं किया जाता, एक्टिवेट नहीं किया जाता। तो यदि आप जन्म पत्री दिखाना चाहते हैं तो व्हाट्सएप कीजिए, सवाल है तब भी व्हाट्सएप कीजिए। व्हाट्सएप का जवाब चार या पाँच दिन में मिलता है। फ़ोन मत कीजिए, फ़ोन यहाँ कोई नहीं उठाता है। तो अब मैं इजाज़त चाहूँगा। नमस्कार, खुश रहिए और आप।